नमस्कार स्वागेत आपका हरियाना इन्विश्ट 24 पर मैं हूं मुना लंबा मेरे सेवगी हिमान सुलंबा के साथ हम अधूद चर्की दादरी हरियाना राज्ये में और नया जलाबिना है हमारे साथ खास एक मैमान फिर दुबारे से खास बात्चीत में मुदूद है अधिवक्ता वकिल गुडू तक सक और बात्चीत करेंगे 14 दिन के धरने की पुलिस के खिलाब धरना परदसन फर्जी इनकाउंटर बगेरा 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 बहुत बाते निकल के आई और बहुत बाते 14 दिन तक चली 2400 घंटे धरना चला धरना सत्यगित कर दिया गया है वो भी जाने के गुडू तक सक चे अगर धरना उठाना ही था तो 14 दिन गुडू तक सक अपने साथ लोगों के लेके ठीठोटी ठंड में हार्ड फोर्टा ठंड माइनिस 45 डिगरी रात को तापां चला जाता है क्यों प गित हो चुका है अफायर तक लोज होई नहीं क्यों आखिर गुडू तक सक थलना उठाना पड़ा कहीं पुलिस के अपर प्रेसर तो नहीं बना रहे हैं गुडू तक सक कहीं कोई बलेक मेलिंग का मामला तो नहीं है गुडू तक कि तरफ से जनता जनादर कितनी आई कितना सायोग मिला ये भी इन से जाने गए कई बीशेप में बात चीत होगी क्योंकि अफायर लोज नहीं होई तो सारी बाते कहीं ने कहीं बिश्तार से करेंगे गुडू तक सिक जी से गुडू जी आपका बहुत-बहुत सवागत है हरियाना निउस 24 पे आपका भी बहुत- बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- सब कमाना था कुड़ू तक्षक को तो पुलिस को मौराई क्यों बनाए फिर आपने देखिए आजादी से पहले की बात करें बहुत पुरानी तो नहीं इस देश में बहुत से वकिलों ने मुद्दे उठाए हैं मामले उठाए हैं चाहिए गांदी जीमानों नेरो जीमानों पैरों के नाखुन तक के लेवल में नहीं हैं छोटी मोटी चीज़ें दादरी या जहां तक हमारी लिमिट से वहां तक अपना काम कर रहे हैं एक इनसान की जो मौरल डूटी है हम वो निभा रहे हैं सोशाइटी क्या सोचती है पब्लिक क्या सोचती है उनके भी अपने देखरना कुन सा बुरी बात है पैसे एठी जाए गुड़ू तक्षक की तरफ से देखिए अगर अरियना पुलिस बलैकमेल होती है तो मैं कहूंगा वो अरियना की रक्षया कैसे करेगी इससे फद्दूप अना कोई मामला नहीं हो सकता अरियना पुलिस के पास नहीं अरियना सरकार के पास एक CID Department है जो चीजों को देखिक सही क्या गलत क्या है अगर अरियना पुलिस बलैकमेल हो रही है तो ये सरकार की नाकामी है और गुड़ू बलैकमेल लगर रहा है अरियना पुलिस को तो मेरे इसाब से अरियना पुलिस को भी अना एक बार आई ना देख लेना से ये कि एक इनसान आपको बलैकमेल कर रहा है तो कम से कम मेरे सवाल का जवाब तो ये है ये जो आपकी न्यूज है फरजीन काउंटर वाली ये Human Rights Commission तक गई है High Court तक गई है Times of India लिख रहा है तो मेरे दिमाग मुझ चल रहा है जो लोग दे रहे हैं के दिमागें भी ये इई बाद चल रही है तो फिर आखिर था क्या क्यों बैठे इतने दिन तक है देखिए पिछले 14 दिन से हम बैठे हैं सिकायत करता तो दो महीने से घर बैठा था उसके साथ सारे काम हो गए थे सिकायत करता जब मेरे सामने आया तो हमने बताया कि अगर आपके साथ ऐसा वात हमने लडाई लड़ने सी है हमने अपनी लडाई सरू करी पुलिस ने इन्वेस्टिकेशन में काफी खामिया थी जब यहां पे हम दरने पे बैठे तो यहां भी साइटी बना दी थी उन्होंने हमारे पर प्रेस्टिकेशन करना चाया और सब चीज़े करना चाया तो जैसे सोंबिर शांगवान मिले है निल्वीज से बीच में तो उन्होंने काया कि मामला क्राइम ब्रांस को ट्रांसर कर दिया फिर भीच में एक बात आई कि मामला जजजर SIT बना कर ट्रांसर कर दिया हम यह कह रहे हैं कि दादरी पौलिस में इनिवस्टीकेशन करने में क्या अधिकत थी हमने हमारी मांग नहीं थी कि मामला जज़ ज़ ट्रांसफर हो या कहीं चंदीगड कोई कराइम बरांट जांस करें हमारा मामला यह था भी आज से तीन-चार साल पहले इनकाउंटर हुआ था जादरी में एस्टीफ ने किया था जादरी पुलिस ने गिरिफ्तार कर लिया उससे पहले 2014 में अब आप एफायर की बात कर रहे हैं 155 नुम्र एफायर थी तो अपरेल 2013 की उसमें क्या हुआ था कि पुलिस ने किसी फरजी केस बनाके किसी बंदे को अंदर कर दिया था तो शेम एफायर में पुलिस गिरिफ्तार होगी थी तो एफायर तो शेम भी रह सकती है इन्वेस्टिकेशन वागर वो दोस्ची मिलते हैं तो यह तो है लिगल पहलो दूसरा यह है कि सुप्रीम कोट की एक अथोर्टी है उनी सो बाड़ में की उसमें हुमन राइट कमिशन वर्सिज यूनिन ऑफ इंडिया का मामला था तो उसमें सुप्रीम कोट यह कह रहा ह अनिल्वीज की टेबल पर जा लिया उसमें गुड्डू तक से कौन है परिवार आपके पास खड़ा है और आपके पास सबूत हैं तत्थे हैं ठीक है ना तो एक आदम अगर आपको मैनेज कर रहा है यह ना सरकार को और पुलिस को तो यह यह सरकार का फैलियर है पुलाल मै मादरी पुलिस इन्वेस्टिकेशन करें तो उन्होंने कहा कि आप हमारे को 15 दिन का समय दे तो हमने पिडित परिवार दें और समाज के लोगों ने जब दढ़ने पे स्पी मैडम भी आई फिर डीसी बी उनके साथ आई तो उन्होंने का जिए तरणा भी रहेगा चीजें तो आप हमें 15 दिन का समय दें अगर 15 दिन में आपको लगता है कि सब कुछ ठीक नहीं हुआ तो आप दोबारा से कर सकते हैं तो सेकिंड बात यह थी कि हम पिडित परिवार को सपोर्ट कर रहे हैं पिडित परिवार के साथ समाज खड़ा है वहां धरने पर हमारे जैसे लो और में चीज़ें मैनेच होने की यह कोजीजें सेट होने की तो पिडित परिवार फरी है गुड़ू तक सखी यह कोई और भी आ सकता है जो उमारे पर एलिकेशन लगा रहे हैं उनको हम कहा रहे हैं कि आपकी वी टूटी है जस्टीज दिलाना आप पिडित परिवार को तो यह अनिलिविज का फैलियर है डीजीपी का फैलियर है वो दूद का दूर पाने का पाने करें हमारे साथ गुद्डू तक से खाजबाचे तुए मनेवाधी वक्ता सर्की दादरी से मुद्दा बहुत बढ़ा था फरजी इन काउंटर दस लाक रुपे का कुछ लें देन पुलिशन ले लिए काफी बचोदा दिन तक हर मेडिया और सब अठे पड़े रहते थे सुबे से शाम तक और काफी हाउ लड़ चला है लेकिन अब पंदरा दिन के लिए धन्ना उठा लिया गया है गुद्डू जी एक मुद्दा और निकल के आई इस दर्मान अपनी जो पीडिट परिवार तो उसको बढ़काया है मामला सोट आउट हो गया था मामला खुर्द मुद्ध हो गया था आपने उनको बढ़काया है बढ़का कि आप रोड पे ले के आए उनको ऐसा भी कुछ मुद्दा बिलकुल आपके एलिगेशन्स तरिक का अपका अलग है बतान कि ऐसे से भी पुलिस ने कर दिया तो मैंने उनको कहा जए और को किसे लिए अगले दिन पुलिस ने और भंचेश रहे हैं। के दिए गड़ार आपके फिरी ऐस कमिने का थzil भालता के सुने कि थो कुछा जन स्योक्तों कि प्रक्ता शक्तावेश हैं बारा रहे ख़ुड़ के करता है कि खЫल्याइब लेहेें क क्या खो खुन किने को और सुरूल गढ़ें भड़ी裁 आपके dus दिखाई दिये, तो क्या ये मसला क्या समझ में नहीं बैटा, चलो तो आप जन सयो कर रहे थे, पेड़ित का पक्स चलो आपने सही लिया, तो ये क्या, अगर आप सही थे, तो आपके पूरा सिस्टम में खिलाब देरे-देरे हो रहा था है, नीचे-नीचे, क्या चल रहा था दादरी में कुछ मेडिया के साथियों भी इस बात को ने उठा, इसका मतलब ये कहूँ कि मैं मेडिया के साथियों भी कमी है, देखिए, ना, कोण हमारे साथ था, मेरे साथ था, कोण मेरे खिलाफ था, इशू ये नहीं है, इस विशे के उपर पूरी दादरी में एक भी आ कादरी में विशे के खलाब कि सिमी बोला है मेरे व्यक्तिकत के विरोधी हो सकते हैं वह विशे विरोधी नहीं थे और इतने टव दी रेने पी चाहिए आज़ादी में भी सब लोगना तय की मुठी पर लोग आज़ा दी उसाल नहीं करता 500 कोई मालग दर्संद करता नहीं ममं से कोई शिकायत है पर आई है पहले दिन स्वागवन काप दरने पर आई है इसके लवा वोच्छे जिलापार सा दरने पर आए हैं बीडिसी मेंबर दरने पर आए हैं जो दादरी का निये तरता था उसका 90 प्रसंट दरने पर आया है तो जंता हमारे साथ थी हम चाहते हैं दो जार चार जार पांट जार दस जार आद्मी रोड पर राना वो भी नरे लिए कम था कोई बड़ी बात नहीं है पर हमारा सांकेतिक दरना था था सबक्राइब में यहिसली था यह और पक्स के लगभ च sniff कर लकुख सभी नियता दरने पर आये अपने विदायक दरने पर आये अनिल विज्चे मिले शत्पाल फ्रांगवार जी दरने पर आये तो कोण नहीं आये दरने पर जनता दुथी माल लेते हैं हमारे साथ गुड़ू तक से खास बाद चेते हैं बड़े वगता चरकी दादरी हरियाणा से हमेशा ये टेशी के परविट पकस्प से दिखाय देते हैं लेकिन ये मसला बहुत गंबीर था हम भी समय समय पर इनेल विजज के साथ होते हैं बातकों हम बहुत जल्दी उनचे मिलेंगे और कई मसलों भी बात्चित करेंगे, इस मसले को भी लेंगे, इंटर्वी में उनके साथ जब बात्चित करेंगे, पूरे देश को पता था हरियाना को, 14 दिन तक चार उत्तरफ आग लगी हुई थी, फरजिन काउटर, फरजिन काउटर, कान पक गए थे लोगों के सुन-सुन करेंगे, पूरे देश को पता था, साथ में दस लाग, दस लाग, दस लाग, छोट छोटे बच्चे भी ये मेटर समझ गए थे, पढ़ने वाले बच्चों की दिमागें पैट गए थे, दस लाग फरजिन काउटर, सरकार को पता नहीं चला, अनिल बिज जी को घरे मंतरी, उनको पता नहीं चल पाया कि क्या उनको, यहां के जो अफसर हैं, डी जी पी साहब हैं, उनको पता नहीं चल पाया क्या, यह मेटर का, चोदा दिन तक इतना हाउ लड़ पूरे लग लग लग, हरियाना से बाहर कई राज्यों में यह बात चली गई थे, और आप कहते हैं, यह मसला क्या, तो यह बू कहां आपकी बात अठक गी, यह फिर वो सुनना नहीं चाहते थे, यह हमारी समझ से परहिए, देखिए, हमारे विदा एक दो बार अनिल वीज से मिलके आए हैं, ऐसा प्रेश्म भी आया है, हमारे विदा एक का कहना था, दादरी का तो बतोर परत सलव यह है कि जब लड़की के उपर गोलियां चली, उसकी जांस तीन दिन में ही होगी, गिर्फतारी भी होगी, दोशी भी पैजान लिए, आपकी हम चोदा दिन से तो दढ़ने पर हैं, दो मैंने से मामला यह वैसे इन्वेस्टिकेशन पेंडिंग है, और अब 15 दिन का औ अजिए तो सरक्ार का है, हमने तो पहले दिन बता दिया था जी आपके ऊपर यह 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 लिए, प्वंगों numerous 10 लाग रुपे लिए हैं फर्जी इन गाउंट रुआ है आपके पास तथ्य हैं फ्यक्ट्स है जिनके उपर दो तिन में पुलिस को उंदर कर सकते थे या तो पुली को बचा रही है या सरकार बचा रही है या बड़े अपसर बचा रहे हैं अगर कोई मेनेज करना चाहता है तो पुलिस, एक बड़ा है ना, के नाम है, इंस्टूट है, सरकार एक बड़ा इंस्टूशन है, उनको अपनी पारदर्सिता दिखाने के लिए दूद का दूद पाने कामानी करते ना चाहिए, ग्राइम प्राइब लाओ, विजिलेंस ते करवाओ, और कहीं से करवाओ, एक आदमी अगर मैं ही मैनेज कर जाऊं या परिवार प्लिस को मैनेज कर जाए तो फिर कै रहा हूँ प्लिस का फेलियर है रिजना सरकार का फेलियर है देखिये जास के नाम पे पिडित परिवार को या मारिजे से लोगों को लगातार 14 दिन तक दुखी किया गया है हो सकता है अब भी बहुती चीजे निकल के ना है हो सकता है प्रेसर भी हो जाए ठीक है अगर पुलिस आरूपियों को अंदर करती है तो हो सकता है बड़े अदिकारियों तो कहां चाजाए हो सकता है यह ना पुलिस का चेरा सामने आ जाए हो सकता है गुवर्मेंट का चेरा सा प्रजी लेवल के उफिसर बताएं यहां नील विज बताएं कि आपके सिस्टम में खामियां का आएं आपको जनता को संदेश देना है कि फर्दर बैसे मैं इसी चीज़ें नहीं होंगी अगर कोई पुलिस का आदमी भी सरकार का आदमी भी सरकार का आदमी भी इस चीज़ को मैनेज कर रहा है यह सरकार का आदमी या पुलिस का आदमी को बचाने की कोशिश कर रहा है तो भी यह सरकार का इफैलियर है अब सही बात तो हायर ओफिसर बताएंगे कि वो इस चीज़ में ट्रांस देदिया हमने जो कहते है बंदे को पेस कर दिया आप उनको अन्टर किजिए उनको इंटर्गेट किजिए हमारे पास 14 दिन में एक भी आजमी जो पुलिस की ओडियो एगीडियो डिज़ीपी यह उपर तक किसी आजमें यह निकाय कि इन पैसे की डील नहीं हुई तो मोन रेने का इतना बड़ा सिस्टम मोन है इसका मतलब क्या है आप देखे आप गिर्फ तरक क्यों लेकिर रही पुलिस यह तो पुलिस की हायर उफिसर जाने यह साख उनको बचाने है हमने तो आरूप लगा दिए वह अपने आपको दूर का दूर का पानी करके दिखाएं जज़ड़ पुलिस कर रही है क्या लगता है अगर आप सही है तो क्या वास्तम ही कुछ कारवाई हो पाईगी अब आपको क्या लगता है क्यूंकि कारवाई तो खन पड़े ही है क्योंकि यह मामला बहुत हाई ले उनका बन चुका है और यहां इस समय SP के हाथ की बात नहीं है, SP कुछ करने सकती, इस मजले को लेकि तो कहीं कि यह बढ़े आदिकारी हों के, बढ़े नेताओं के और मुख्यम अतुरियानी की इस तक किह बात से, तो क्या लगता है ? यह हो पाएगा कुछ देखिके में? पिल्म को सचाइब करेंुट उसको भी तोड़ना उसको भी तोड़ना उसको भी परेशान करना बड़ा इनके लिए आसान काम है तो पहले वड़ा इन काउंटर केस था उसको इन्होंने मैनेज कर लिया था परिवार को ना एक नोकरी दे दी यहां पर डीसी रेट के उपर उसकी पतनी को लड़के की पतनी को दस लाख रुपिय गवर्मेंट ने पुलिस राम ने इकठे करके दे दिये एस्पी डीसी वगरा ने और च्राइस लाख वो बाद में ले गया उसके बावजुद भी एक जजज ने उस कैंसर रिपोर्ट को के नाम कैंसल किया और बंदों को के नाम उनकी बेल करवाई बंदो को नोट्स करके कोर्ट में सेंडर कर वाय रए दोबारा से जबकि पुलिस न उसको कैंसल कर दिया था तो पुलिस के दमाख में यह हो सकता है कि इनको प्रेशर करके चीज्जों को मैंनेज़ कर ले तो ये भी मैं तो यह कह रहा हूं कि पुलिस का इफेलियर है सरकार का इफ चीज़ों को खराब कर रहे हैं, जनता न तो मान लिया, इनकाउंटर फेक था, दादरी की जनता न मान लिया, हर्याना की जनता न मान लिया, मीडिया ने भी एना, मेरा तो सवाल ये है, कि आप इसमें आप SP को SP बोले, IG बोले, DGP बोले, ठीक है, और चीज़ों को आप मिसमे हो रही है, और जनता का जो पुलिस के परती बैह है, आज लोग क्यों आए रोड की उपर, आज रोड पे लोग इसलिए आए, कि चाहे थाने में जाओ, चाहे चोकी में जाओ, पुलिस का जो अत्याचार है, वो सरीफ आदमी पे, इजदार आदमी पे, बरकरार है, इसलिए चलाई, वो किस कैपेस्टी में जादी, क्या जरूरूत थी उनको गोलियां चलाने की, जब सतर सतर साल के आदमी कठा हो कि यू कह रहे हैं कि जी हमने उसको नोगां अगां से पेस किया था, तो आपने उनसे चोदा दिन में एक बार भी पुस्ताज निगरी तने ब इस सवाल तो उन से करना चाहिए, जो अपराती है, उन से करना चाहिए, दादरी एस्पी से करना चाहिए, यह सवाल मेरे से क्यों है, हम तो आरोप लगाने वाड़े हैं, कल को कहेंगे जी को रात को किसी का मटर कर के से ला गया, कल को पुलिस कहेंगे जी पिस्टल आप ला तो फिर अगर परिवार सोसाइटी साथ फिर दुबारा बैठ सकते हो धरने मैं कभी नेड़ता है इन चीजों से मैं तो पिडित परिवार कल आकि यूँ कह देगा अभी धरने को उठा दो दिन हुआ है कि काफी चीजें गल्थ चल रही है क्योंकि उसमें जो एफेक्टिड प यह रहती है कि अगर वो दो दिन बाद यू कह देंगे दादरी पुलिस ने का साइटी बना दी नो दस्तारिक कोई एसाइटी ने परिवार पर प्रेसर करना सुरू कर दिया तो हमने शेम डेही आयर ओफिसर को मेल किया कि आपकी जो एसाइटी बनाई है वो भी दबाव डा साइटी को साथ लेके दरने पर बैठना और कुछ करना वहम करेंगे तो हमारे साथ यह गुड़ू तक से खास बात से थुए बनी हुए है चर्की दादरी से आते हैं अधिया वक्त हैं और चोदा पंदरा दिन तक आपने देखा होगा पूरा माहुल किस तरीके से इनोंने कि खिलाफ मोर्चा खोल के रखा फरजीन का उट दस लाग चोदा दिन तक यह काफी गयम गयमी चली और हर नेता कहीं हर सरपंच पारसाइद बलोक मेमर सब बड़े वेवारी चोटे वेवारी इनके धन्ने पर हमने देखे लेकिन अब समय दिया है चोदा पंदरा दिन का द किसी और पर प्रेसर डालती है तो हम तुरूंत लेटर डालेंगे उनका नाम लिखके जिप प्रेसर डाल रहे हैं इनके उपर यह यह सही जाच नहीं कर रहे हैं तो अगर फिर जरूरत मैसस होती है कल या पर सुब बिड़े बाद कहता है यह ऐसा हो रहा तो कहती कि फिर करना चाहता हूं कि जैसे आप लोगों ने या कुछ एक लोगों ने यह करा हुगा कि यह चीज़े मैनेज हो सकती है को ब्लैक मैलिंग हो सकती है पुलिस प्रेस को मैनेज कर रहे हैं तो उसकी वी वेरिफिकेशन जस्टी कर लिजाए आपके पास सी आईडी है सारी चीज़ क्रिफ्ता करा है हमने पुलिस के खिलाब पांदोलन करके तो भी यही आल था उसके बाद पहले वाड़ा फर्जिन काउंटर था तिन चार दिन हमने उसमें लीड किया उसमें भी आपकी यही सब चीज़ें थी आज भी आपकी यही सब चीज़ें हैं कल भी आपकी यही थी दिली में उन्दर वो है नुए आधितानों कोई तकलीप नहीं है जिकायत करता को मैसेज हैं कि इसमें पिडित परिवार मेनेज करना चाहे तो आप मैनेज ना होने दे आप दूद का दूद पानी का पानी करें जी तो गुडूशी की बहुत बहुत धन्यवाद आपकी बातचीत की बड़ा अच्छा लगा आपका किम्ती समय लिए आपकी काफी बैस समय होता है और अप आपके चैनल का भी बहुत बहुत धन्यवाद और मैं तो लोगों को यह कहता हूँ कि आपके साथ जाती होती है तो दर्णे करना परदसन करना और किसी काई का ये रोफिसर को या जो भी है न सामने आपके लोग है उनको रोड पे लागाना उनका चेरा दिखाना ये आपका राइट है ना जब तक आप जुलम को सेंद करते जाओगे तो आपसे बड़ा कोई पापी नहीं है किसी दूसरे के साथ हो रहा है या आपके साथ हो रहा है आप रोड पे आईए पब्लिक ली लड़ाई लड़िए और ये आपके राइट है जी थैंक्यू हाइलिगेट हो चै कोई भी हो गुड़ू तक्षट नहीं बोल दिया है अगर हम दोची तो हम अंदर कीजिए ना हमने जूटे लिगे चल लगा रहे हैं तो अगर पुलिस वास्त में दोची है तो उनको अंदर कीजिए तो यहां तो आने वाला समय बताएगा लेकिन गुड़ू तक्ष पर नवश्कार जाहिए